चौके की बात हो या फिर शोर छक्कों का, मैदान पर फ्री हिट हो या खिलाड़ी अनफिट हो, क्रिकेट के इस दौर में बस आईपीएल का दम आपको हर मिजाज से रूबरू कराएँगे मोहम्मद असलम।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रदीप आजाद और आईपीएल क्रिकेट के इस रोमांचक सफर में आज हम बात करेंगे कोलकाता और दिल्ली की टीमों की। अबू धाबी की पिच पर यह रोमांचक मैच खेला जाना है और चुनौतियाँ भी काफी हैं। आखिर क्या चुनौतियाँ हैं और किस तरह से क्या नया यहाँ आज रोमांच देखने को मिल सकता है, इसी मुद्दे पर बातचीत के लिए मेरे साथ सहयोगी मोहम्मद असलम मौजूद हैं। असलम जी, आ, दिल्ली की अगर हम बात करें, दिल्ली की टीम की, तो इस समय दिल्ली को टॉप पर माना जा रहा है, कोलकाता उससे नीचे है, तो इन हालात को देखकर क्या कहेंगे?
बिल्कुल। बिल्कुल, क्योंकि दिल्ली बहुत ही बढ़िया खेली है इस टूर्नामेंट में और लगातार अपना डे वाइज डे अपने बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग सबको उन्होंने इम्प्रूवमेंट किया है, तो बहुत ही बढ़िया खेल रही है। Kolkata Knight Riders भी दौड़ में है, देखते हैं आज मैच में क्या होगा।
नहीं, लेकिन दौड़ में है, लेकिन कोलकाता को प्लेऑफ में अगर रहना है तो उसको जीतना भी बेहद ज़रूरी होगा।
हम्म। बिल्कुल, यहाँ बहुत ज़रूरी है क्योंकि दिल्ली को खोने के यहाँ कुछ भी नहीं है।
हम्म हम्म।
अगर वो लॉस में भी जाती है तो ऐसा कुछ नहीं है, मगर कोलकाता को जीतना बहुत ज़रूरी है आज।
तो लेकिन दिल्ली के कुछ खिलाड़ी को कहा जा रहा है कि चोटिल वो हैं, तो क्या इसका खामियाजा उठाना पड़ सकता है?
देखिए, टूर्नामेंट में काफ़ी लोग चोटिल हैं टीम में, जैसे कि आपने देखा होगा इस टूर्नामेंट में गेल भी थे और राणे भी थे, अंदर बाहर होते रहते हैं। तो वैसे दिल्ली टीम में ऋषभ पंत हैं, वो भी अनफिट होने की वजह से बाहर हो गए।
हम्म हम्म।
अब आज देखते हैं दिल्ली को क्या जो प्लेयर हैं या ऋषभ पंत वापस वापसी करते हैं या नहीं करते हैं, वो तो जो उनकी ग्यारह मैनेजमेंट जो बनाएगी या कप्तान जो बनाएँगे उस पर डिपेंड करेगा।
हम्म हम्म। अच्छा, अगर बात चलिए दिल्ली की अगर छोड़ दें एक बार और अगर वापस कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में भी कैप्टन बदल दिए गए थे, तो एक तो उनकी मुख्य वजह जो भी इंटरनल जो भी रही, लेकिन स्थितियाँ ये भी है कि कैप्टन बदलने के बाद भी कोलकाता में जो सुधार या जो जोश मिलना चाहिए था वो फिलहाल देखने में नहीं आ रहा है।
हम्म बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल देखने को नहीं मिला क्योंकि आपके बीच में आके आपको कप्तान को चेंज करना पड़ा या कप्तान चेंज हुए किसी और को बनाया, तो इसमें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जो कप्तान जो पहले दिनेश कार्तिक थे उनका कहीं ना कहीं टीम कॉम्बिनेशन में अपना आपको वो सेट नहीं कर पा रहे थे, उनकी परफॉर्मेंस पे भी काफ़ी फ़र्क पड़ा और उन्होंने भी ऐसा कुछ नहीं किया इस आईपीएल में कि जिसको मैच जिताया हो, कोई लंबी इनिंग खेली हो।
हम्म हम्म।
बाद में इयोन मॉर्गन को उन्होंने कप्तान बनाया तो थोड़ा सा टीम में एक जोश दिखा, मगर अभी ऐसा भी नहीं किया कि उन्होंने एकदम से आके दो चार पांच मैच जीत लिए हो, ऐसा कुछ।
यानी कुछ जो चीज़ें सोचकर अगर जो बदलाव किए गए होंगे वो
हाँ, वो नहीं, हाँ बिल्कुल, क्योंकि रिदम जब एक बार प्रदीप जी ख़राब होता है तो उसको उस मोटो को बनाने में बहुत टाइम लगता है और बहुत सारी चीज़ें सामने आती है।
बिल्कुल। और अगर बात खिलाड़ी आंद्रे रसल की करें तो क्या कहेंगे, रसल का क्या इस समय चल रहा है?
जैसे हर एक टीम में एक की प्लेयर होता है, एक जो कि टीम को उससे काफ़ी उम्मीदें रहती हैं कि वो टीम को जिता सकता है। तो इस टीम में भी आंद्रे रसल एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि टीम में कभी भी मैच को बदल सकते हैं। बेस्ट ऑलराउंडर है, बढ़िया बॉलिंग करते हैं, फील्डिंग करते हैं और बॉलिंग बैटिंग में भी कमाल करते हैं।
हम्म।
वो किसी भी नंबर पे उनको भेज दो, सब स्ट्रोक खेलते हैं। वो स्क्वायर कट सामने अच्छा मारते हैं, हुक करते हैं, पुल करते हैं और मैच को जिस तरह से हाँ बिल्कुल रीड के रसल को कहा जाता है, क्योंकि इस टीम में भी ऐसा कुछ है नहीं कि वो लंबी पार्टनरशिप देखने को मिली है।
हम्म हम्म। तो यानी कोलकाता की रीढ़ की हड्डी आंद्रे रसल को कहा जाए।
ये बेचारे बीच में आके अपना जो भी हंड्रेड परसेंट लगा सकते हैं वो लगाते हैं।
हम्म।
बाकी आप देखिए दिनेश कार्तिक ने लंबी इनिंग नहीं खेली है, ना शुभम गिल ने ऐसा कुछ किया है, ना ही कप्तान मॉर्गन ने ऐसे कुछ करके, तो रसल पे इनकी सब कुछ टिका हुआ है।
हम्म हम्म। और दिल्ली क्या रबाडा पे टिकी हुई है?
देखिए बॉलिंग में अगर बॉलिंग की बात करते हैं तो पूरी की पूरी बॉलिंग रवाडा पे।
हाँ।
देखिए इस टूर्नामेंट में जितने भी मीडियम पेसर है, जैसे शमी है या बुमराह है या पैट कमिंग्स है, इन पे सबसे अच्छा जो इनके बराबर जो बॉलिंग कर रहे हैं वो रवाडा को देखने को मिल रही है। बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करते हैं, लंबी हाइट के हैं, आके बॉल टू बॉल डालते हैं, in swing, out swing, yorker, bouncer और स्लोग्स ओवर में जाके जिस तरह से बाकी बॉलर यॉर्कर में माहिर है तो ये भी यॉर्कर डालते हैं और एक बहुत अच्छे इन, इस टूर्नामेंट में उनकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है।
तो यानी मॉर्गन और श्रेयस अय्यर ये दोनों, और इधर अगर आप कह रहे हैं कि आंद्रे रसल और रबाडा।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, आज मैच इन्हीं के, ये मान लीजिए कि इन्हीं के बीच में होने वाला है। बाकी तो सब ठीक है, आएंगे जाएंगे।
हम्म।
मैं जो टीम में मुख्य आकर्षण है, जो टीम में टीम को बदल सकते हैं जीत में, जीत जीत में बदल सकते हैं हार को, वो चार प्लेयर है।
तो बहरहाल एक ये बड़ा मुद्दा है और बड़ी बात देखने वाली चीज है कि आज दोनों टीमों के जो एक एक हीरो, जिन्हें माना जा रहा है कि जो आंद्रे रसल और रबाडा जो अपनी अपनी टीम के हीरो हैं, आखिर अपनी टीम में कितनी जान फूंकते हैं और आज विजय पताका कौन फहराता है, कोलकाता या फिर दिल्ली का नंबर। कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
Only on the Fact India पे।